हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ कुछ जानकारी साझा करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि एड्स एक ऐसी बीमारी है जिसका अभी तक कोई इलाज संभव नहीं हो पाया है। इसके प्रति जागरूक करने और शिक्षित करने के लिए हर वर्ष एक दिसंबर को हम विश्व एड्स दिवस के रूप में मनाते हैं। क्या आपको पता है कि सबसे पहले इसको कब मनाया गया और इस बीमारी का सबसे पहले कहाँ पता चला, कब पता चला और कैसे पता चला? अगर नहीं तो इस वीडियो को एंड तक देखें। क्या है कि डब्ल्यू एच ओ ने 1988 में सबसे पहले इस दिवस का आयोजन किया था। इसका प्राथमिक लक्ष्य इसके प्रति जानकारी सब तक पहुंचाने का था। एड्स, जिसको हम एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम कहते हैं, एचआईवी जिसको हम ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस कहते हैं। एचआईवी ही आगे चलकर एड्स का रूप इख्तियार करता है। ये वायरस सबसे पहले बंदरों में और गुरीला प्रजाति के जानवरों में पाया गया, जिसको एसआईवी कहते थे। एसआईवी एक ऐसा वायरस था जो इनके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बिल्कुल कमजोर कर देता था और जब ये एसआईवी वायरस ह्यूमन बींग्स में यानी कि इंसानों में आया, इसको एचआईवी का नाम दिया गया। सबसे पहले डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ CONGO के एक शहर में इस वायरस के नमूने पाए गए। उसके बाद Africa से होते हुए ये New York सिटी तक पहुंचा और जहां इसको नाम दिया गया एचआईवी वायरस का। और सबसे पहले जे 1988 में इस दिवस को मनाया गया। और एड्स कैसे होता है? जे यौन संपर्क से, सुई सिरिंज को साझा करने से, या किसी के ऐसे इंसान जिसको ये बीमारी है उसके खून के साथ कांटेक्ट में आने से, संपर्क में आने से, और माँ से ये बीमारी बच्चे में भी हो सकती है। और 2020 का जो थीम है वो है एंडिंग द HIV AIDS. इसमें होता क्या है कि इंसान का रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यून सिस्टम बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है। ऐसी लाइलाज बीमारियों की जानकारी होना ही सबसे बड़ा हथियार हमारे पास इनसे बचने का है। तो आप इनकी जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ साझा करें। और thanks for watching, thanks friends.